Hello, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं JHARKHand UPDATE। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं, नवंबर 2020 में देश के अलग-अलग कई राज्यों में विधानसभा उपचुनाव कराया गया, जिसका रिजल्ट भी आ चुका है। दोस्तों झारखंड के दो विधानसभा क्षेत्र दुमका व बेरमो भी इसमें शामिल है। तो आइए जानते हैं झारखंड के बेरमो व दुमका उपचुनाव का रिजल्ट क्या रहा है। आइए शुरू करते हैं। दोस्तों झारखंड राज्य की दो विधानसभा सीटों पर चुनाव नवंबर 2020 में संपन्न कराया गया। झारखंड की इन दोनों सीटों पर हुए उपचुनाव में महागठबंधन अर्थात यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस को जीत हासिल हुई है। यूपीए ने दुमका और बेरमो दोनों ही सीटों पर 2019 के विधानसभा चुनाव की तरह कब्जा बरकरार रखा है। दोस्तों आइए अब जानते हैं कि दुमका विधानसभा सीट की क्या स्थिति है। दुमका में हेमंत सोरेन के भाई झारखंड मुक्ति मोर्चा प्रत्याशी basant soren ने पूर्व मंत्री भाजपा प्रत्याशी लुइस मरांडी को 6000 से भी अधिक मतों से पराजित कर दिया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के दुमका सीट छोड़ने के कारण यह सीट रिक्त हुई थी। दोस्तों आपको ये बता दें कि हेमंत सोरेन ने 2019 के विधानसभा चुनाव में दुमका के अलावा साहेबगंज जिले के बरहेट विधानसभा में जीत दर्ज की थी। बाद में संवैधानिक बाध्यता के कारण उन्होंने दुमका सीट, सीट से त्यागपत्र दे दिया था। दोस्तों आपको बता दें कि दुमका विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र दुमका जिले में दुमका लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र के अंतर्गत ही आता है। दोस्तों आइए अब जानते हैं बेरमो विधानसभा सीट की क्या स्थिति है। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक करें, अधिक से अधिक अपने मित्रों के बीच शेयर करें और कमेंट कर बताएं कि आपको यह वीडियो कैसा लग रहा है। साथ ही JHARKHand UPDATE चैनल को सब्सक्राइब कर ले और प्रेस कर ले बेल आइकन को, ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। साथ ही मेरे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर ले, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। दोस्तों मैं वहां भी प्रतिदिन झारखंड से रिलेटेड करंट अफेयर्स अपडेट करता रहता हूँ। तो दोस्तों चलिए वापस टॉपिक पे आते हैं और बेरमो विधानसभा सीट के बारे में जानते हैं। दोस्तों बेरमो में कांग्रेस प्रत्याशी kumar jaimangal उर्फ anup singh ने जीत हासिल की है। kumar jaimangal उर्फ anup singh ने अपने प्रतिद्वंदी बीजेपी प्रत्याशी योगेश्वर महतो बाटुल को 14,000 से भी अधिक वोटों से हराया है। दोस्तों आपको ये बता दें कि बेरमो से विधायक रहे कांग्रेस के दिग्गज नेता राजेंद्र सिंह के निधन के बाद यह सीट रिक्त हुई थी। दोस्तों आप ये भी जान लीजिए कि बेरमो झारखंड राज्य की बोकारो जिले में स्थित विधानसभा क्षेत्र है और यह गिरिडीह लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र के अंतर्गत आता है।
दोस्तों, आइए अब जानते हैं कि इस उपचुनाव के बाद विधानसभा की स्थिति क्या रहेगी। दोस्तों, आइए अब जानते हैं कि झारखंड विधानसभा की वर्तमान स्थिति क्या है। दोस्तों, झारखंड में कुल इक्यासी निर्वाचित सदस्य विधानसभा में होते हैं। आइए जानते हैं सत्ता पक्ष की क्या स्थिति है। सत्ता पक्ष में है संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन अर्थात यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस। इसमें झारखंड मुक्ति मोर्चा के उनतीस विधायक हैं। दोस्तों, आपको ये बता दें कि मधुपुर की सीट हाजी हुसैन अंसारी के निधन के बाद रिक्त हो गई थी। दोस्तों, हाजी हुसैन अंसारी झारखंड के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री थे, जिनका निधन तीन अक्टूबर को हो गया, जिसके कारण मधुपुर सीट अब रिक्त है। इंडियन नेशनल कांग्रेस के सोलह विधायक हैं। अगर प्रदीप यादव और बंधु तिर्की को भी शामिल कर ले तो अठारह विधायक हो जाते हैं कांग्रेस के। दोस्तों, आपको ये बता दें कि दो हज़ार उन्नीस विधानसभा चुनाव में प्रदीप यादव और बंधु तिर्की झारखंड विकास मोर्चा के सीट पर जीते थे, परंतु झारखंड विकास मोर्चा के भाजपा में विलय होने के बाद प्रदीप यादव और बंधु तिर्की ने कांग्रेस का दामन थाम लिया। झारखंड विधानसभा में राष्ट्रीय जनता दल का एक विधायक, सीपीआईएमएल का एक विधायक तथा नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी का भी एक विधायक है। दोस्तों, आइए अब जानते हैं कि विधानसभा में नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस अर्थात एनडीए की क्या स्थिति है। भाजपा के पच्चीस विधायक हैं, बाबूलाल मरांडी को मिला ले तो छब्बीस विधायक। दोस्तों, आपको बता दें कि बाबूलाल मरांडी दो हज़ार उन्नीस विधानसभा चुनाव के बाद अपनी पार्टी झाविमो का विलय भाजपा में कर दिया था। साथ ही एनडीए की घटक आजसू के पास दो विधायक हैं, जबकि झारखंड में इंडिपेंडेंट दो विधायक हैं, एक सरयू राय और दूसरे हैं अमित यादव। धन्यवाद दोस्तों, आशा करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। साथ ही jharkhand update चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक जुड़े रहिए jharkhand update के साथ। धन्यवाद।